तो आज के हमारे brand new tutorial में आप सब का स्वागत है क्योंकि आज कल trend है डिस्को का और पार्टी का तो आज हम आपके लिए क्या है कुछ special और सबसे famous और सबसे आकरशक डिस्को और पार्टी के लिए कुछ dance steps जिसमें मेरा साथ देंगे मनोश शर्मा लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो उससे जल्दी से कर लिए और साथ ने bell icon प्रेस कर ना भूलें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की सारी notification आप तक महुंसके तो चलिए जल्दी से start कर लेते हैं तो चलिए सबसे पहले देखिए footwork pair side में निकालेंगे देखिए one अपने toes के उपर मतलब अपने पंजे के उपर रखेंगे ad उठागे इसके बाद two पे इस ad को रख लेंगे और दूसरी उठा लेंगे two देखिए पहले pair उसके बाद फिर body language सिखेंगे देखिए one two फिर इदर three four five six seven eight अब इसके साथ देखना कि आपने body का c बनाना है जब आप one करोगे तो body का c मतलब body का एक arc बनना चाहिए देखिए one ये पूरा c language में body आने चाहिए one फिर two पे body c दी two फिर c four five six seven eight ये basic मतलब पहले body c बनाई देखिए pair side में निकाला ad उठाके और कंदे को इस side लिया तो body का c बन जाएगा ऐसे फिर body को सीधा कर देगे दूसरा pair फिर इस pair को लेंगे फिर c फिर दूसरा देखिए ऐसे one two eight तक एक बर खाली basic counting पे करते है ready start one two three four five six seven eight अब इसके साथ हाथ देखिए जब इस side से लेंगे तो हाथ इस side देखिए one हाथ को इस तरह फलका सा wave में लेना है one two पे चुटकी फिर three four पे चुटकिया बजानी है five six seven eight एक बर counting के साथ करते है ready start one two three four five six seven eight देखिए जब सी किया था उसी के साथ हाथ देख लेजिए सी के साथ हाथ इस तरफ one फिर इसी तरिके से जैसे हमने counting पे किया पूरा होई यह था पहला step यह side step हम music के साथ करेंगे एक बार पूरा सीख लेते हैं उसके बाद last में हम सारे step music के साथ एक साथ करेंगे तो अब जो हम second step करेंगे यह step सबसे famous step है disco का क्योंकि यह step कम से कम space में किया जाता है disco में आपको करने के लिए space कम मिलता है और यह step पूरा graceful है और कम space में हो जाता है इसलिए step काफी famous है क्योंकि ऐसे steps काफी famous हो जाते है जिनको करने में असानी होती है graceful हो और space कम लगे तो second step देखिए footwork वही C वाला हाथ थोड़ा सा change हाथ ऐसे देखिए अब इसके साथ C बना के हाथ opposite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 तक इसमें हलका हलका अपने body को पीछे की तरफ लेके जाएंगे देखिए ऐसे उसमें C बनाया था इसमें shoulder को आगे देखिए ऐसे shoulder नीचे लेके नीचे लेके सामने देखिए 1, फिर 2, पैर वैसी फिर 3, 4, 5 6, 7, 8 हाथ वैसे ही देखिए कैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 एक बार counting बगरते हैं Ready? Start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो चलिए थार्ड स्टेप इन दोनों स्टेप से थोड़ा साल है ये स्टेप भी काफी famous है थोड़ी सी हलकी से हम movement करेंगे साइड में जैसे मैंने पहले दो basic केते हैं उससे थोड़ा साल है देखिए हाथ उपर 1, फिर हाथ नीचे 2, देखिए 1, इसमें पैर पीछे चल जाएगा 2 1, 2, 3, 4, 5, 6 एक बार समझ लिए देखिए 1 वैसे ही पैर अब हाथ नीचे पैर पीछे 2 देखिए बस इतना सही है 1, 2 बस इतना समझ आ गया तो पूरा स्टेप आ गया क्योंकि सेकिंड साइड सेम रिपीट करने इसके साथ हलका सा गर्दन को भी मुवमेंट देंगे 1, 2, 3, 4 अच्छा लगता स्टेप के साथ एक बार काउंटिंग के साथ करते हैं रेडी स्टार्ट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यह थे डिसकों के ती स्टेप एक बार यह सारे स्टेप म्यूजिक के साथ देख लेते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही उम्मीद है सारे स्टेप सीख कर आप अच्छे से प्रफॉर्म कर पाएंगे तो जल्द मिलते हैं हमारे कुछ नए टुटोरिल्स में जब तक के लिए नमस्कार